तो यार चलो डिस्कस करते हैं कि कैसे आप एवरेज से टॉपर बन सकते हैं। देखो, आप स्कूल में हो या कॉलेज में, फोकस बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाता है आपको एक एवरेज स्टूडेंट से टॉपर बनाने में। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स बताने जा रहा हूं जिससे आप एवरेज से टॉपर बन सकते हैं। चलो बात करते हैं पॉइंट नंबर वन की। यार आपको आपका फ्रेंड सर्कल ऐसा रखना है जो ओनली पढ़ाई करे, वो भी फोकस के साथ। पॉइंट नंबर टू ये है कि आपको पिछले दस साल के पूरे क्वेश्चन पेपर्स निकालने हैं और उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे उसको मार्क कर लेने। तो ऑन एन एवरेज आपके पास लगभग पचास से साठ क्वेश्चन आ जाएंगे हर एक सब्जेक्ट के। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री की। मान लेते हैं कि आपके ग्रुप में चार फ्रेंड्स हैं और हर एक सब्जेक्ट के अपने पास में पचास से साठ क्वेश्चंस आ गए। तो हमने क्या करना है, एक टारगेट डिसाइड कर लेना है। फॉर एग्जाम्पल हमने पांच क्वेश्चन पर डे का टारगेट डिसाइड कर लिया और वो पांच क्वेश्चन हमने सभी में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए। तो हर एक बंदा घर जाके वो पांच क्वेश्चन थोरोली पढ़ेगा और दूसरे दिन आके वो सभी को एक्सप्लेन करेगा। इससे होगा क्या, आपके पांच क्वेश्चन जो आपने थोरोली पढ़े हैं वो तो आपको समझ में आ गए और आपके फ्रेंड्स ने दूसरे पंद्रह क्वेश्चन आपको एक्सप्लेन कर दिए, तो वो पंद्रह क्वेश्चन जो एक्स्ट्रा एक्सप्लेन किए हैं वो घर में आएंगे और उसको थोरोली पढ़ेंगे। ठीक है, इससे आपका क्या होगा, दो दिन में बीस क्वेश्चन हो जाएंगे। अगर दो दिन में बीस क्वेश्चन हो जाते हैं तो चार दिन में चालीस और छह दिन में साठ क्वेश्चन हो जाएंगे। इसका मतलब आपका एक हफ्ते में एक सब्जेक्ट यहां पे क्लियर होता है, दो हफ्ते में दो हो जाएंगे, तीन हफ्ते में तीन सब्जेक्ट हो जाएंगे, है ना। आपको यह डिसाइड करना है कि आपको कौन से सब्जेक्ट्स ग्रुप में पढ़ने हैं और कौन से अकेले में पढ़ने हैं। Maths, science, English, S S T, आप ये सब्जेक्ट्स जो है वो ग्रुप में पढ़ सकते हैं और हिंदी, मराठी और भी कोई सब्जेक्ट्स होंगे आपके तो वो आप अकेले में पढ़ के भी कर सकते हैं। इस तरह से आपके जो डिफिकल्ट सब्जेक्ट्स है वो क्लियर हो जाएंगे। फिर उसके बाद और एक टारगेट ले लेना है, डेली दो क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने के। एक क्वेश्चन पेपर हम मॉर्निंग में करेंगे और दूसरा हम लोग इवनिंग में करेंगे। अगर आपने एग्जाम के पहले तक पंद्रह से बीस क्वेश्चन पेपर हर एक सब्जेक्ट के यहां पे सॉल्व कर लिए ना, तो यार आपको एवरेज से टॉपर बनने में कोई नहीं रोक पाएगा। देखो, अगर आपके पास ऐसे कोई फ्रेंड्स है जो आपको इस तरह से पढ़ने में हेल्प करे तो ये वीडियो उसके साथ जरूर शेयर करिए, ठीक है। और आपको स्क्रीन के ऊपर कुछ और टॉपिक्स दिख रहे होंगे तो आप उसमें से मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में कि कौन सा टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहिए, ठीक है। I hope आपको वीडियो देख के मजा आया होगा और कुछ सीखने को मिला होगा, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।